नमस्कार, आप सुन रहे हैं Kahani Gold. आइए सुनते हैं उर्मिला शिरीष जी की लिखी कहानी, अपराधी। अचानक ब्रेक लगने से एक के पीछे एक अनेक गाड़ियां रुकती गईं। एक झटके के साथ कुछ गाड़ियां एक दूसरे से टकराईं तो कुछ टकराते टकराते बचीं, तो कुछ को उनके मालिकों ने सुरक्षित बचा लिया। क्या हुआ? हर एक की जुबान पर एक ही सवाल था, जिज्ञासा थी। यहाँ क्यों रोक दिया? क्या कोई वीआईपी, राज्यपाल, मुख्यमंत्री वगैरह निकल रहा है या एक्सीडेंट हो गया है? ट्रैफिक सेंस तो लोगों में है ही नहीं। ओवरटेक करके आगे निकलने के चक्कर में सब हवा में दौड़ते हैं। लोग आपस में आगे पीछे अगल बगल में बातें कर रहे थे। बार बार घड़ी पर बेचैन निगाहें दौड़ा रहे थे, क्योंकि किसी को दफ्तर पहुंचना था तो किसी को हॉस्पिटल, तो किसी को स्कूल कॉलेज। बेचैन लहर सी चल रही थी। फिर शुरू से लेकर आखिर तक यह खबर फैल गई कि किसी की गाड़ी की टक्कर से एक छोटी बच्ची उछलकर दूर जा गिरी थी। उसका सर फट गया है। उसकी माँ, जो कि पागल है, बीच सड़क पर बच्ची को जमीन पर डालकर बैठी है और किसी को भी निकलने नहीं दे रही है। ओह गॉड, उसकी बच्ची को इसी वक्त सड़क पर आकर मरना था। मेरा बॉस जान खा जाएगा। मीटिंग का समय निकला जा रहा है। बच्चों और जानवरों में क्या अंतर है? जहां देखो वहां दौड़ते, सड़कों पर खेलते घिसटते, भीख मांगते मिल जाएंगे। कई बार तो अचानक गाड़ी के सामने से निकल जाएंगे। ब्रेक लगाओ तब तक गायब। ये ट्रैफिक पुलिस क्या कर रही है? क्यों नहीं पगली को पकड़कर अलग करती है? यहाँ तो सबका राज चलता है। जो चाहे सो धरना दे, जो चाहे सो रैलियां निकाले, जो चाहे सो प्रदर्शन करे। कानून है कोई या नहीं? फालतू लोग। एक अफसरनुमा व्यक्ति गुस्से में बोले जा रहे थे, इस अंदाज में कि आसपास वाले उनकी बातों को सुने। वह पगली उठने को तैयार नहीं। पुलिस को बुलाया है? पुलिस तो नहीं आई, कैमरामैन और टीवी वाले जरूर आ गए हैं। आजकल तो मीडिया वालों को खबर चाहिए, जब तक वे उसे शूट नहीं कर लेंगे तब तक हटेंगे नहीं। किसी का नुकसान हो तो हो। कुछ लोग गाड़ी से उतरकर घटनास्थल तक चले गए थे। चारों तरफ अच्छी खासी भीड़ इकट्ठी हो गई थी। टीवी वाला शूट कर रहा था। वह किसी तरह भीड़ को चीरते हुए, धक्का खाते हुए, धक्का देते हुए सामने की लाइन में जा पहुंची। दृश्य देखा तो अनायास ही आंखों पर हाथ चला गया। दूसरे क्षण स्वयं पर काबू पाकर उसने देखा, एक अधेड़ उम्र की औरत जो कमर तक निर्वस्त्र थी, जिसने नीचे पेटीकोट पहना हुआ था, जिसके बाल पुरुषों के समान कटे थे, जो आधे काले और आधे सफेद थे, जिसके कंधे चौड़े चौड़े थे, जिसके स्तन दूध भरे होने के कारण लटके हुए थे, जिन पर नीली धारें दिख रही थीं।
और जिसका पूरा बदन फफूद लगा शुष्क था, चौड़ा चेहरा, हल्की सी कंजी आंखें, दोनों होंठ फैले हुए और नीचे के दांत पीले थे। वह फटी फटी आंखों से चारों तरफ चेहरा घुमा घुमा कर भीड़ देख रही थी। क्या चीज रही होगी अपने जमाने में? किसी ने पीछे से फिक्रा कसा। क्या चीज? शक्ल सूरत कितनी अच्छी है, आज भी शक्ल सूरत कितनी अच्छी है, चेहरे से तो भले घर की लगती है। भले घर की होती तो क्या यहाँ होती? पता नहीं किसने इसे सताया होगा। लोग तरह तरह की बातें कर रहे थे, पर वह सबकी बातों से निर्लिप्त बेअसर बैठी थी। कैमरों की चमक, टीवी कैमरों की आंखों का भी उस पर कोई असर नहीं पड़ रहा था। हाँ, जब भी कोई उसकी बच्ची के नज़दीक जाता तो वह झपट्टा मारने के अंदाज में पलटवार करने को तैयार हो जाती। चौकन्नी हिरनी की तरह हाथ नहीं लगाने दे रही है बच्ची को। किसका पाप होगा या कोई तो होगा हरामी। माँ की ममता देखो कैसे अपनी बच्ची को बचाकर बैठी है। अरे भाई हटाओ, क्या तमाशा है? आप लोगों को मजा आ रहा है यह सब देखने में? दिल दहला देने वाली चित्कार से लोग थरथरा गए और थोड़ा पीछे हट गए। तभी किसी ने उसके पास जाने की हिम्मत दिखाई, लेकिन उसको भी वह चीख कर मारने दौड़ पड़ी। पुलिस को बुलाया है? अब तक कुछ लोग अपनी गाड़ियों की तरफ लौट चुके थे। दूसरा रास्ता पकड़कर जाने के लिए गाड़ियां मोड़ रहे थे। अब तक पुलिस भी आ चुकी थी। साथ में महिला कांस्टेबल थी। भीड़ को एक तरफ करते हुए ताकि रुकी हुई गाड़ियां निकल सके। महिला कांस्टेबल उसकी बच्ची के पास गई तो पगली उसी तरह चीखी, आसमान को थर्रा देने वाली चीख के साथ। इतनी ताकत उसकी देह में कहाँ से आ गई थी कि वह उनकी पकड़ में नहीं आ रही थी। बच्ची को मत छुओ, किसी ने कहा। पहले उसको कंट्रोल में करो। बच्ची का सिर एक तरफ से फट गया था, चेहरा नीला पड़ गया था, खून का काला थक्का जमा था। धूल मिट्टी से सनी उसकी नन्ही सी देह जैसे तपकर सूखने लगी थी। पगली को जबरदस्ती पकड़ा जा रहा था। तभी एक युवक दौड़ता हुआ आया। रुकिए, रुकिए साहब, रुकिए। उसने बच्ची को टटोला, थपथपाया, ऊपर नीचे किया, फिर चारों तरफ देखकर बोला, किसने मारी टक्कर? कंधे पर पड़ी टावल में उसने घायल मृत पड़ी बच्ची को लपेटा और पगली के पास जाकर बोला, कुछ नहीं हुआ, ठीक हो जाएगी, उठो। छोड़ दीजिए साहब, वह मान जाएगी। टीवी कैमरा सामने आ गया। माइक लेकर टीवी वाला पूछने लगा, आप कौन हैं, कैसे जानते हैं? ये पगली आपकी कौन है, कहाँ से आई? लड़का हाफ रहा था, पसीना पसीना हो रहा था। विस्फारित नेत्रों से देखती पगली का मिजाज कब आपे से बाहर हो जाए उसे खुद अंदाज नहीं था। उसकी गोद में बच्ची थी और पीछे पगली। पहले रोड खाली करिए, बाद में बात करना। गोद में उठाए लड़के के पीछे पगली चल रही थी। आसपास के लोगों को गुस्से में देखती। यही होगा इसका बाप, किसी ने उसकी तरफ देखते हुए कहा।
शक्ल से साला सीधा लगता है, पर देखो कैसा कलयुग आ गया। लोग पगली तक को नहीं छोड़ते हैं। फिर किसी के ठहाके सुनाई दिए और अश्लील मजाक भी। युवक बता रहा था, साहब मेरी चाय की दुकान, जहां मेरी दुकान है वहीं एक खाली जगह पड़ी है। डेढ़ साल पहले मैंने इस औरत को वहीं देखा था। वहां आकर यह चुपचाप कुछ बड़बड़ाती रहती थी, कभी गाती तो कभी हंसती, तो कभी कुछ नाम लेकर कुछ कुछ बोलती रहती थी। इसका बढ़ा हुआ पेट देखकर हम लोगों ने इसे कुछ कुछ खाना देना शुरू किया, चाय, पाव भाजी या ब्रेड। फिर मैंने और मेरी मिसेज ने इसकी डिलीवरी करवाई। आपने देखा कितनी सुंदर बच्ची थी। यह अपनी बच्ची को लेकर बैठी रहती थी। इसे तो कोई होश रहता नहीं था। मैं ही उसकी देखभाल करता, बच्ची को नहलाता धुलाता, कपड़े पहनाता, उसकी देखभाल करता। वह कहीं भी जाती पर बच्ची के कारण लौट आती थी। बच्ची को दूध भर पिला देती थी बस, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं जानता। इस बच्ची के बिना वह कैसे रहेगी? और अभी तो मेरे हाथों में बच्ची को देख रही है, सोच रही होगी बच्ची जिंदा है। मैं दफनाने ले जाऊंगा तब क्या करेगी नहीं बता सकता। एक तमाशे का अंत टीवी वालों के लिए इतना ही हो सकता था और अखबार पढ़ने वालों के लिए सहानुभूति के दो शब्द बोलकर अफसोस जाहिर करने का। लेकिन उसके बाद क्या हुआ? क्या हुआ उस युवक का और क्या हुआ होगा पगली का? यह जानने का न तो किसी के पास समय था न जिज्ञासा। कुछ दिन बाद यह घटना भी स्मृतियों में चली जाएगी और खत्म हो जाएगी पगली की कहानी। लेकिन उसे याद रहा, याद रहा, इसलिए वह उस पगली को भूल नहीं पा रही थी। उसकी आंखों को, उसके खुले होठों को, उसके कंधों को, उसके दूध भरे स्तनों को। बच्ची को कोई छू न ले, इस भय में निकली उसकी चीख को। इसलिए उस रोड से गुजरी तो निगाहें रमेश की दुकान पर पड़ गई। रमेश ग्राहकों को चाय दे रहा था। वह पागल औरत कहाँ गई है? रमेश ने प्रश्न सूचक निगाहों से उसको देखा। क्या फिर अखबार में खबरों की कमी हो गई है? क्या फ़ायदा पूछने से? आप लोगों को पागल में दिलचस्पी है? क्यों? क्यों नहीं हो सकती जिज्ञासा? जिसने टक्कर मारकर एक नन्ही बच्ची को मार दिया, वह तो आज तक पकड़ा नहीं गया। न किसी ने कोशिश की उसे ढूंढने की, क्योंकि वह पगली की बच्ची थी। रमेश ने बताया, जब वह बच्ची को दफनाने के लिए ले जा रहा था, वह नहीं चाहता था कि पगली उसके पीछे आए और उस स्थान को देखे जहां बच्ची को दफनाना था। बच्ची का शव बदबू मारने लगा था। मक्खियां और चींटियां लग गई थीं। उसे भय था कि पगली बच्ची का शव न निकाल ले, लगभग दूसरे दिन की शाम से पहले, क्योंकि वह एक पल के लिए उसे नहीं छोड़ रही थी। किसी तरह वह उससे छुपते छुपते दफना कर आया तो देखा वह मुझसे नाराज है, उसके ऊपर सामान फेंक कर मार रही है, चीख रही है, लोट लगा रही है। दो तीन दिन तक यह नाटक चला। फिर उसने खाना पीना छोड़ दिया। बीच में वह गायब हो गई और फिर जब आई तो उसके हाथों में दो देसी पिल्ले थे।
उन पिल्लों के साथ वह कुछ दिन दिखाई देती रही, लेकिन रात दिन अपनी बच्ची की खोज में भटकती। वह एक दिन उस पेड़ के नीचे मरी पड़ी थी। अंत तक उसने मुझे माफ नहीं किया। बच्ची को मारा किसी ने और उसकी नज़रों में मैं अपराधी था। बताइए, पगली और उसकी बच्ची के जीवन की इस दुर्दशा के लिए कौन जिम्मेदार है? अभी आप सुन रहे थे उर्मिला शिरीष जी की लिखी कहानी अपराधी। दोस्तों, अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलती हूँ किसी और नई कहानी के साथ, तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।